धम दी पकास उत्सब या धम पकास उत्सब इसको बौध धम या बोधी धम पकास उत्सब भी बोल सकते हैं, बहुत सारे नाम आ सकते हैं ऐसा एक वीडियो पिछले साल बनाया था, जिसमें ये बताया था कि कैसे कैसे भग्णवान बुध अपने घर गए और वहां से कैसे कैसे आये और ये जो फैस्टिवल की जो स्री जवसो पूरी पूरी संखला है, ये कैसे उनसे संबंदित है उसके बाद में बहुत सारे लोगों की पृतिकरी आई, कुछ लोगों ने कहा कि ये हमारा तोहार नहीं है, कुछ लोगों ने कहा कि ये हमारा है इसके प्रक्ष में बहुत ज़्यदा पृतिकरी आई इसके विवक्ष में भी आई जो विवक्ष में आई जो इस बात को मानने को त्यार नहीं है कि ये सारे के सारे उस सब हमारे है उनकी भी बड़ी खुशी है कि वो लोग सब जागरित हैं जगे हुए लोग है कुछ साल पहले तक मैं भी सारे के सारे उस सब जितने भी हैं उनका बहुत ज़्यादा विरोध ही था चड़ से उनका विरोध करता था मगर मुझे किसी ने ये बताया नहीं समझाया नहीं कि ये विरोध हम क्यों करते हैं क्या करण है जो छोटी मोटी बा खरी उतरे, ऐसी किसी ने बताई नहीं एक विरोध इसलिए था कि ये हमारा आर्थिक नुकसान करते हैं, ये हमारा सामाजिक नुकसान करते हैं, ये हमारा राजनेतिक नुकसान करते हैं और देश में बहुत ज़्यादा लोग गरीब हैं इन उस सबों से और ज़्यादा गरीब हो जाते हैं और उनको कोई भी फायदा नहीं होता ये बाट ठीक है कि गरीब आदमी के लिए जरुष से ज़्यादा उस सब के नाम पे खर्च करना या थोड़ा भी खर्च करना उसके लिए मौत के बराबर होता है उसे अपनी रोड़ोजी रोड़ी चलानी होती है अपना काम चलाना होता है और उस सब की जो परंपराएं आती हैं उसमें बहुत ज़्यादा फालतू के खर्च होते हैं जो उस समय की जरूरत नहीं होते हैं इस बास से बलकुर ठीक है कुछ लोग उस सबों का राजनेतिक फायदा उठाते हैं जबकि वो समस्याओं को नहीं उठाते ये बात भी ठीक है और कुछ लोग उसका सामाजिक फायदा उठाते हैं सामाजिक संग्ठन चलाते हैं और सामाज में वेमन से बढ़ाते हैं ये बात भी ठीक है। मगर फिर भी ये जिग्यासा मेरे मन में बनी रही कि आखिर उस सब स्टार्ट कब हो ये और उस सबों का जो स्टार्ट होने का या आरम होने का जो कारण है वो क्या रहा और क्या नहीं रहा। बहुत साहित्ते चानने के बाद में जो छोड़ी छोड़ी बात निकल के आई उनसे बहुत बड़ी बात सामने आई कि कोई भी जो आकरंता होता है या इन्वेडर होता है या आककमन करने वाला विक्ति होता है जो किसी भी देश पे आता है जिसको बाहिय आककमन बोलते हैं वही आककमन ऐसे लोग कभी भी अपने साथ अपने उत्सव लेकर नहीं आते नहीं वो अपने साथ अपनी इस्त्रिया लेकर आते हैं वो सिर्फ हत्या लेकर आते हैं और उनका जो परपज होता है वो लूटना, खसोटना, जपटना और वहाँ जहर गोलना वेवसनता बढ़ाना और वहाँ से भाग जाना या अगर वो वहाँ जाके रहते भी हैं, वहीं अगर कबजा कर लेते हैं या सेटल होते हैं तो वो उन उस सबों पे भी अपना कबजा जमा लेते हैं एकार्थ उससब वो अपनी विक्ट्री का या खुशी का बना सकते हैं या अपने साथ लाया हुआ फिलानी की कोशिस कर सकते हैं उससब जो होता है या उससब जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा लंबे समय में अस्थापित होते हैं कोई भी उत्सब अचानक एक दिन में अस्थापित नहीं होता साल दर साल लोग वहाँ आते हैं कोई कारण बनता है या तो कोई वहाँ विसेस इस्थान कारण रहा हो या जो वहाँ लोग हैं उन्होंने कोई खास बड़ा काम किया हो या कोई प्रितिक चिन बराया हो या कोई खास भगवली की इस्थिति महां की रही हो तब जाके वहाँ उससब बनते हैं भारत के सारे के सारे जो उससब हैं वो लगबग किर्शी प्रधान है क्योंकि भारत मैं नीचस लेके उपड़ इरान से लेकि और बर्मा तक खेती और किसानी यानि जो फार्मी होती है वही होती थी तो फसल का आना फसल का उगना फसल का बोना बीच का आना फसल का एकटा करना पकना फसल को घर में ले जाना या फसल को चेक करना इन सब के उस सब भारत के अंदर प्रमुख हैं आज के समय में किर्सी प्रधान तो बहुत जीरो हो गया है मामला क्योंकि अब किसानों की इतनी ज़्यादा इज्जत विज्जत तो है नहीं उनको तो एक तरह से भारत के अंदर सिर्फ पैदा अनाज करते रहें उनको कोई हक अधिकार देने को त्यार नहीं है जो लोग उस किर्सी पे ब्यापार करते हैं और उस पे राजिती करते हैं सारे फैसले किसानों के वही करते हैं इसलिए उत सब भी उन्होंने अपने कबजे में कर लिए और ब्यापार में राजिती में और सामाजिक छेत में उनको अधिकार बनाके उनको टूर बनाके उनका सस्त्र बनाके उनका वै वहां की कल्चर होती है उसको भी बताते हैं कि वो कल्चर किन लोगों की रही है कैशी रही है और उसमें क्या-क्या हुआ है इस हिसाब से इत्यास के हिसाब से या जो मूल लिवासी लोग है उनके हिसाब से उत्सब उनकी सारी की सारी हिष्ट्री को बताते हैं सारी सारी चीजे बताते हैं तो इसलिए उत्सब जानना और सब को पहचानना अपनी संस्कति, अपने साहित्ते और अपनी इतिहास को पहचानने के लिए बहुत आवशक है आप उन उत्सबों को मनाए ना मनाए मगर उनको चान चान कर देखें जरूर कि ये किन लोगों ने किस समय किस पहिस्तिती में कब बनाए और क्यों बनाए जो ये दिपावली का उतसब है जिसके उपर विरोध में और समर्थर में बहुत सारी बातें आई जो आप अगर दीप सब्द देखेंगे तो दीप सब्द बहुत प्राचीन सब्द है और भारत का मूल सब्द है आप ये सोचिए कि जब मनुस्य जंगले में रहता था और जिस समय अंधिरा होता था और आग जिस समय अपने आप आई या उसने आग जलाना सीखा तो आग जलाने से जो रोसनी प्राप्त हुई तो उसके दिमाग में ये बात आई कि ये रोसनी उसके हाथ में कैसे आए यानि कि रोसनी पे वो कंट्रोल कैसे करे उस रोसनी को उस आग को कंट्रोल करने के लिए उसने कुछ युक्ती बनाई तो उसने कुछ मौम लिया होगा या उसने कुछ जो चर्बी है जानवर की वो ली होगी और कोई बातिसी बनाई होगी और उसको जला के देखा होगा कि वो लगातार जल रही है तब पहला दिया बना होगा तब उसने रोसनी को कंट्रोल किया होगा और आग को कंट्रोल किया होगा ये बहुत बाद में जाके हुआ होगा इसलिए जो दिये की खोज है यानि जो उनका नाम है दिपांकर यानि कि दिपांकर का मतलब है जो दीप की तरह प्रकास को देते हैं या प्रकास फैलाते हैं दिपांकर नाम चौथे बुद्ध का है एक बुद्ध की जो एज होती है वो लगवा पांच आर साल मानी जाती है आप सोच सकते हैं कि अगर ये बात सही है तो दीपांकर कितने पुराने बुद्ध रहे होंगे, चौथे नमबर के हैं, क्योंकि ये सम्यक्सम गौतम बुद्ध 28 में नमबर के हैं, इसके बाद अगर हम आते हैं आगे, तो जो दीप सब्द है, वो इसलिए भी पुराचिन है, क्योंकि दीपी का और दीपक, दीप सिख और जो दीप वंस है, दीप वंस वो किताब है, जो स्री-लंका के अंदर, यान्यों जो सिंखल है, वहां का बहुत प्रणा कावे मना जाता है, यानि जब धंव असोट के समय महां गया, असोक के बाद गया, तो उनलोगों ने धीप, वंस की जो लिखी और कावे के रूप मे लिखी उसका नाब में उन्होंने दीप दिया है यानि कि उन्होंने उसी प्राचनिष्टी से वो दीप निकला है इसलिए दीप सब्द में कहीं कोई डाउट नहीं है जो आवली सब्द है आवली का माने होता है पंक्ती या माला यानि कि अगर कोई पंक्ती बनाते हैं फूलो की या मला बनाते हैं तो उसको आवली बोलते हैं या अवली बोलते हैं पाली के अंदर पुरानी भासा के अंदर यानि बुद्धी का इस्तमाल करके, अपने तर्क का इस्तमाल करके, अपनी जानकारी का इस्तमाल करके, आप इस तथ्य पर पहुंच सकते हैं, कि यह जो दीपावली है, यानि दीपो की जो अली है, जो दीपो की लड़ी है, इसका सम्मंद भारत की प्राचीन सभेतासिय रहा है और वो समयता भारत की है आनंद के समय में यानि बुद्ध के समय में एक जिकर आता है राजा उदेन का जो राजा उदेन या जो राजा उदेन है उनकी एक रानी है दो रानी उनकी मांगन दिया है और सामाबती है तो सामाबती जब एक वार राजा उदेन से वार मांगती ह कहती है ख्वायश करती है कि भग्मान बुद्ध यहां आके देशना दें रोज दें भग्मान बुद्ध मना कर देते हैं क्योंकि जो बुद्ध होते हैं उनकी लिमिट होती है वो बार बार एक जी कर नहीं जाते हैं मगर वो आनंद को भेजते हैं, आनंद जब महां देशना देते हैं, धम सिकाते हैं, तो जो सामावती है, वो खुश होने के अपने 500 सहलियों के साथ में अपने जो दुसाला है, जो उपर उड़ा हुआ चीवर है, वो उनको दान कर देती हैं, दान का मतलब देना होता है, दे किया हुआ है, अगली वाद जब आनंद आते हैं, तो वो पूशते हैं, कि आप चीवर का क्या करते हैं, तब वो कहते हैं, कि हम चीवर को इस्तमाल करते हैं, जिसको जरुत होती है, उसको सबसे पहले देते हैं, वो पूशते हैं, पुराने चीवर का क्या करते हैं, पुरान नाना सब्द रहा है बुद्ध के समय में जो दीप है जो दीप की बाती है वो एक आम चीज थी लोग जानते थे इसलिए मगर पूरे पूरे साहित्य में जो धम पकास उस सब है यानि जो आज का दीपावली है उस दीपावली का ऐसा जिक्र नहीं है जैसा आज होता है पटा क के घर जाने का और जब राहुल वहां उनको धम देते हैं राहुल को अपने पुत्र को और भाई को देते हैं पूरे गाउं को देते हैं तो जो धम पकास होता है उसका एक जिक्र आता है कि उन्होंने वहां धम फैलाया उसके बाद ही दीपावली का यानि के जो दीपों की लड़ी है या यह उससव है धंपकास उससव है उसकी बात होने लगी होगी और सायद मगद के अंदर और आसपास के इत्कों की वहीं यह सबसे ज्यादा मना है तो वहाँ इसको मनाना सुरू किया होगा यह पूरी एक सरीज है बेसिकली जो आसारी पूरमा से आरंब होती है औ बाहें के लोग उसको करते हैं इसलिए इस बात में कोई संसे रही है कि यह दिवाली का यह धंपकास उससव का यह धंव दीपदान यह नाम इसके कहें जो यह फेस्टिवल आता है कोई जिक्र मिलता है नहीं है, क्योंकि अगर बाहर के लोग इसको बाहर से लेके आये होते, अपने साथ लेके आये होते, तो उनके देशों में आज भी ये मन रहा होता, इसलिए उनके देशों में आज तक भी कहीं कोई दिपावली, या दीबदान उससब, या धम दीबदान उसब या दीप उसब कहीं कोई इस नाम का उसब कहीं नहीं मनता जब उनके यहां मनता नहीं पूरी दुनिया में कहीं मनता नहीं भारत में ही मनता है तो ये भारत का ही है 100% है 200% है इसमें संग से नहीं है आप मनाएं या ना मनाएं ये आपके उपर है आपकी आर्थी किस्तिती के उपर है आपको फायदा होता है मनाईए क्योंकि जरूरी नहीं है कि कोई उत्सब बहुत पहले फायदा देता हो तो वो आज भी फायदा दे और ये जरूरी नहीं है कि वो आज आपको नुकसान दे रहा हो हो सकता है कि आपको क फायदे हमें मिल सकते हैं तो फिर तो मनाने में कुछ घाटा है ही नहीं धन्यवाद